Hello and welcome to Unlimited Education friends, मैं हूं अभिजीत कुमार और बात करने जा रहा हूं RRB ALP psycho test को लेकर के। आप लोगों का ये FOLLOWING DIRECTION TEST है और यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं row column test, table test इसको कह सकते हो। काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट का कमेंट आया, इस वजह से ये लेक्चर आ रहा है और कहीं ना कहीं ये लेक्चर ला रहा हूँ तो मुझे जनरल साइंस के लेक्चर में कंप्रोमाइज करना पड़ रहा है, तो इसका ज़रूरत अभी ज़्यादा है, इसलिए ये पहले आया। ये बुक है और कुछ लोग कमेंट करते हो रॉन्ग क्वेश्चन को लेकर के, तो देखो कोई सा भी बुक जो है ना मार्केट में रॉन्ग आपको सभी में मिलेगा। मैंने इसलिए ये बताया आपको कि प्रैक्टिस करने के लिए काफ़ी बढ़िया बुक है, थोड़ा सा इसका लेवल अच्छा है और सारे पे लाइव टेस्ट आ रहा है, बारी बारी से सीरियली आएगा, थोड़ा सा पेशेंस रखो। मैंने आपको बताया हुआ है कि आपका जो एएलपी का साइको होगा, साइको का एग्जाम जिस दिन होगा उस दिन तक मैं आपको लेक्चर डालूंगा, टेस्ट डालूंगा, थ्योरी डालूंगा, जैसे जैसे आप लोगों का डिमांड होगा वैसे वैसे डालूंगा। साइको के एग्जाम तक आपका लेक्चर आएगा। सब मैंने ऑलरेडी एक बार कवर कर दिया है, अच्छे से बता दिया है कि किस सेट में कैसे अटेम्प्ट करना है, कैसे अप्रोच करना है। ओके, ये आपका अनअकैडमी का लर्निंग ऐप और गुड न्यूज ये है कि मैं इसमें प्लस प्लस एडुकेटर के कैटेगरी में आ चुका हूँ, ठीक है। तो इससे रिलेटेड एक वीडियो बहुत जल्द आएगा चैनल पे, तो सब लोग जरूर से जरूर देखना। इस ऐप का डाउनलोड कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अभिजीत कुमार सर्च करना तो भी आ जाऊंगा, UnlimitedEducation सर्च करोगे तो भी आ जाऊंगा। फॉलो नहीं किए हो तो फॉलो कर लेना, प्लस एडुकेटर के कैटेगरी में आ रहा हूँ, अभी से स्टार्टिंग से फॉलो करो, काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। और जैसा जैसा आप लोग बोलोगे वैसा वैसा लेक्चर यहाँ पे आएगा, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं, ये एक्सरसाइज थ्री है और क्वेश्चन नंबर थ्री से समझना एक्सरसाइज थ्री अच्छे से समझना, वीडियो को लास्ट तक देखना, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट सेक्शन है, कुछ का आंसर गलत भी है, कॉन्सेप्ट सीखने का कोशिश करना। मैं थोड़ा सा टाइम लूंगा because समझाना मेरा मेन मकसद है। चलो क्वेश्चन नंबर वन हम लोग देख लेते हैं। Choose the row with no pair letters. अब कैसे करोगे, आपको ऐसा रो सेलेक्ट करना है जिसमें कोई सा भी लेटर का मेरा पेयर ना हो। तो अगर मैं रो वन देखता हूं तो यहाँ पे देखो आपका बी पेयर में है। रो टू देखता हूं तो देखो कोई सा भी लेटर ऐसा नहीं है जो पेयर में है। रो थ्री है ये, तो रो थ्री में आप देखो आपका ए पेयर में है। रो फोर में आपका ई पेयर में है और रो फाइव में आपका बी पेयर में है। तो हम लोगों को क्या पता चला, हम लोगों को पता चला कि रो टू जो है उसमें मेरा कोई सा भी लेटर पेयर में नहीं है, तो हम लोग रो टू को सेलेक्ट कर लिए। ओके, अभी समझा रहे हैं, टाइम ज्यादा लगेगा।
Choose the middle letter according to alphabetical order in that row. अब इस रो टू में हम लोगों को मिडिल लेटर सेलेक्ट करना है अकॉर्डिंग टू अल्फाबेटिकल ऑर्डर। अब आप लोग बोलोगे कि सर इसमें तो मिडिल लेटर ए है, तो आपका गलत हो जाएगा। अल्फाबेटिकल ऑर्डर सेलेक्ट करना है तो A B C D E में मिडिल लेटर कौन सा है, तो मिडिल लेटर सी है। इस सी को सेलेक्ट करना है आपको रो टू में, तो रो टू में सी कहाँ पे है, यहाँ पे है। तो हम लोग क्या किए, मिडिल लेटर को सेलेक्ट कर लिए। चलो अब क्वेश्चन पढ़ो क्या बोल रहा है। क्वेश्चन बोल रहा है कि मूव बॉटम, तो नीचे आ गए। अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है, मूव टू थर्ड डायगोनल, तो आप यहाँ पे हो, आपको डायगोनली जाना है थर्ड, तो एक डायगोनल आ गए, दो डायगोनल आ गए, थर्ड डायगोनल आ गए, तो हम लोग यहाँ पे आ गए। Move up to right third, तो राइट थर्ड चले जाओ, एक दो तीन, यहाँ पे आ गए। तो what is the last letter, तो क्या है, तो सी है, तो राइट आंसर क्या होगा, सी होगा। उम्मीद करते हैं कि यहाँ पे आपको समझ में आ गया, काफी आसान क्वेश्चन था। चलो क्वेश्चन हम लोग टू देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या बोल रहा है, which letter has highest frequency and is the first letter in alphabetical order in column five after reversing letters of row one three and five. कितना प्यारा सा क्वेश्चन और काफी ज्यादा लेंदी क्वेश्चन आप कह सकते हो। आपको वे समझना पड़ेगा क्वेश्चन बनाने का, किस तरह से अटेम्प्ट ले कि मुझे आसानी हो जाए। अब देखो, which letter has highest frequency, यहाँ से आपको अभी तक कुछ समझ में नहीं आया। And is the first letter in alphabetical order, तो क्या इस इससे हम लोग समझ सकते हैं कि आंसर ए होगा? तो बोलोगे कि नहीं, ये गलत हो जाएगा। अगर आपका आंसर ए आ जाता है तो बढ़िया बात है, लेकिन इस लाइन का ये मतलब नहीं होता है कि आंसर ए होगा। मैंने आपको पिछले लेक्चर में अच्छे से बताया था कि लास्ट लेटर का मतलब ई मत समझना और स्टार्टिंग लेटर का मतलब ए मत समझना। जैसे कि आपका सी डी ई है, यहाँ पे फर्स्ट लेटर अगर आंसर हो जाएगा तो सी हो जाएगा, ए बी सी डी है अगर लास्ट लेटर बोलेगा तो डी आंसर हो जाएगा। इस तरह से हम लोगों का काम चलता है, कॉन्सेप्ट मेरा चलता है। आगे बात करते हैं, and is the first letter in alphabetical order in column five after reversing letters of row one three five. अब कैसे बनाओगे, तो देखो आपका आंसर क्या होगा बताओ? आपका आंसर है which letter has highest frequency and is the first letter in alphabetical order in column five. मतलब जो हम लोगों का आंसर होगा वो कॉलम फाइव में अवेलेबल है। कॉलम फाइव के बारे में ही हम लोग देखेंगे, ठीक है। चलो ये हो गया आंसर हम लोगों का, कॉलम फाइव का ही कोई सा लेटर है और वो लेटर जो है उसका हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी है। याद रखना वो लेटर जो है उसका हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी है और वो फर्स्ट लेटर है अल्फाबेटिकल ऑर्डर में। मतलब जो भी आंसर आए, मान लो बी सी डी आए तो फर्स्ट लेटर यानी बी आंसर, इस तरह से। तो अब क्या करना है, आपको एक कंडीशन दे दिया गया है कि after reversing letter of row one three और फाइव, तो रो वन ये है, रो थ्री आपका ये है और रो फाइव आपका ये है। इसको क्या करेंगे, रिवर्स करेंगे। तो जब रिवर्स करोगे तो ये ए आपका यहाँ पे आ जाएगा, ये ई आपका यहाँ पे आ जाएगा और ये ए आपका यहाँ पे आ जाएगा। यही होगा। इसके बारे में हम लोगों को सोचना नहीं है। क्यों नहीं सोचना है? बिकॉज अपन लोगों को पता है कि आंसर जो है वो कॉलम फाइव में है, ठीक है। तो कॉलम फाइव में हम लोग आ गए। अब ये बी मेरा हट गया, ये ए हट गया और ये बी हट गया। ये हम लोगों का नया कॉलम फाइव है, ए सी ई डी ए। तो अब आप बताओ किसका फ्रीक्वेंसी ज्यादा है? तो आपका ए का फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, इसीलिए ए आंसर होगा। एक मिनट के लिए मान लो कि आपका ए का भी दो रहता और बी का भी दो रहता, तब आंसर क्या होता? तब आंसर ए होता, क्योंकि अल्फाबेटिकली फर्स्ट लेटर ए है। एक मिनट के लिए मान लो कि बी का दो है और सी का दो है, तब आंसर क्या होता? तब आंसर बी होता, क्योंकि इस दोनों में अल्फाबेटिकली फर्स्ट मेरा बी है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझा रहा हूं जो वो बात समझ में आ रहा होगा कि अल्फाबेटिकली फर्स्ट का मतलब क्या होता है। चलो क्वेश्चन नंबर टू को मैं फिर से एक बार रिपीट कर देता हूं। Which letter has highest frequency and is the first letter in alphabetical order in column five। यहाँ पे आपको हिंट कर दिया गया है कि अपन लोगों का जो आंसर होगा वो कॉलम फाइव का वो लेटर होगा जिसका फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगा और वो अल्फाबेटिकली फर्स्ट होगा। और कंडीशन क्या कर दिया गया है कि वन और थ्री और फाइव रो को हम लोगों को रिवर्स भी करना है। तो रो फाइव ये है, रो थ्री ये है और रो वन ये है। तो जब आप इसको रिवर्स करोगे तो रिवर्स करोगे तो ये ए आपका यहाँ पे आ जाएगा, ये ई आपका यहाँ पे आ जाएगा और ये ए आपका यहाँ पे आ जाएगा। और बाकी से मुझे कोई मतलब नहीं है, बाकी से मुझे कोई मतलब नहीं है क्योंकि हम लोगों का आंसर कॉलम फाइव में ही है। अब ये हो गया हम लोगों का नया।
और आप देख लो किसका फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है। आप बोलोगे सर ए का फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, ए आंसर हो जाएगा, लेकिन ये आपका ए है तब ना। अगर मान के चलो यहाँ बी रहता, यहाँ बी रहता, यहाँ पे मान लो सी रहता, यहाँ पे सी रहता और यहाँ पे आपका मान के चलो ए रहता, तब आप क्या आंसर करते बताओ? तब आपको हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी देखना है। Highest frequency, highest frequency B का है और सी का है, इसका भी दो है, इसका भी दो है, यानी आंसर या तो बी होता या तो सी होता, ए नहीं होता। और बी और सी में कौन होता? तो अल्फाबेटिकली फर्स्ट बी होता। अगर ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो आपको इस टाइप का कोई सा भी क्वेश्चन आगे दिक्कत नहीं करेगा। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर हम लोग थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोलता है? Which letter is in first column and in the last row two and which is the row with regular dual frequency of that letter and which letter has not come in the row and which column has highest frequency of that letter. देखो अगर ईमानदारी से बताऊं तो ये सब क्वेश्चन छोड़ने के लिए होता है एग्जाम में। अगर मान के चलो ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है तो एग्जामिनर का ये मोटो रहता है कि आप इस क्वेश्चन में फंस जाओ, आप इस क्वेश्चन में उलझ जाओ, आप इस क्वेश्चन में अपना टाइम को वेस्ट कर दो और आप फंस जाओ, साइको फेल कर जाओ। तो यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग ना स्मार्ट वे में सोचना। अगर आपको आसानी से समझ में आ रहा है क्वेश्चन को अप्रोच करना, अगर नहीं समझ में आ रहा है क्वेश्चन को स्किप करना और निकल जाना। जरूरी नहीं है हर जगह टॉपर बनो, कहीं कहीं पे अगर सेक्शन हार्ड हो तो 42% पे टारगेट करो और जहाँ पे सेक्शन इजी हो वहाँ पे 90% पे टारगेट करो। ठीक है, तो यहाँ पे चूंकि हम लोग पढ़ रहे हैं, मेरा काम पढ़ाना, आप लोगों का काम पढ़ना, तो यहाँ पे तो हम लोग नहीं छोड़ सकते हैं। तो अच्छे से देखो, क्वेश्चन का मतलब समझो और इस क्वेश्चन के हेल्प से आप बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट सीखोगे। थोड़ा सा टाइम लगेगा इस क्वेश्चन में। Which letter is the first column and in last row two, इस लाइन का मतलब क्या है? इस लाइन का मतलब है कि फर्स्ट कॉलम आपका ये है और रो आपका ये है, तो एक ऐसा लेटर मतलब जो भी मेरा आंसर होगा वो फर्स्ट कॉलम में भी होना चाहिए और लास्ट रो में होना चाहिए। अब बताओ आंसर हो सकता है ए, बी, सी, डी और ई। क्वेश्चन कह रहा है कि फर्स्ट कॉलम में भी होना चाहिए और लास्ट रो में भी होना चाहिए। आप मुझे बताओ ई जो है ये ई, ये आपका रो में है ही नहीं, लास्ट रो में है ही नहीं, तो ये तो आंसर हो नहीं सकता है, बिकॉज जो भी मेरा आंसर होगा वो लास्ट रो में भी होना चाहिए और फर्स्ट कॉलम में भी होना चाहिए। तो ई मेरा फर्स्ट कॉलम में तो है लेकिन लास्ट रो में नहीं है। चलो सी को देखते हैं, ये भी मेरा आंसर नहीं होगा बिकॉज सी मेरा लास्ट रो में तो है, फर्स्ट कॉलम में नहीं है। तो अपन लोग क्या समझे, अपन लोग समझे कि हम लोगों का आंसर या तो ए हो सकता है, या तो बी हो सकता है, या तो डी हो सकता है। इसके आगे बात करते हैं, which is the row with regular dual frequency of that letter. चलो यहां तक समझो। अब दैट लेटर, अब इस दैट लेटर में कौन सा कौन सा लेटर, तो ए, बी और डी। अपन लोग सी के बारे में और ई के बारे में बात नहीं करेंगे। तो आपको ए, बी और डी को देखना है कि किस रो में आपका इसका फ्रीक्वेंसी दो है, है ना। देखो यहाँ पे ड्यूअल फ्रीक्वेंसी, और ड्यूअल फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या हुआ, फ्रीक्वेंसी दो, फ्रीक्वेंसी दो। तो ए को देखते हैं, बी को देखते हैं और डी को देखते हैं। तो और किस में देखेंगे, तो रो में देखेंगे। तो रो में देखो इसमें तो आपका कोई सा है ही नहीं रिपीट, ड्यूअल फ्रीक्वेंसी किसी का नहीं है। ओके, चलो इसमें देखते हैं, ड्यूअल फ्रीक्वेंसी किसी का नहीं है। रो थ्री में देखते हैं, ड्यूअल फ्रीक्वेंसी मेरा ए का है, ए का है। रो थ्री में मेरा ड्यूअल फ्रीक्वेंसी ए का दिख रहा है, रो फोर में ई का दिख रहा है और रो फाइव में मेरा बी का दिख रहा है। तो अपन लोगों को सी और ई के बारे में बात करना ही नहीं है, तो ई वाला भी मेरा गलत हो जाएगा, ई वाला भी मेरा गलत हो जाएगा। समझ में आ रहा है कहना क्या चाह रहे हैं, हम लोगों को सिर्फ ए, बी और डी देखना है। तो अपन लोगों को मिला रो थ्री और अपन लोगों को मिला रो फाइव। रो थ्री में ए है मेरा दो बार और रो फाइव में बी है मेरा दो बार। अब यहाँ पे बात करते हैं ड्यूअल फ्रीक्वेंसी के बारे में, और उससे पहले एक वर्ड लगा हुआ है रेगुलर। अब इस रेगुलर का मतलब क्या होता है, लगातार दो फ्रीक्वेंसी, मतलब रिपीटेशन मेरा कंटिन्यू है। तो यहाँ पे ए यहाँ है और ए यहाँ है, यहाँ पे रेगुलर नहीं है और यहाँ पे रेगुलर है। तो इसका मतलब क्या समझ में आया कि हम लोग इसके बारे में बात कर रहे हैं। चलो तो इतना आपको समझ में आ गया, ठीक है। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं जल्दी जल्दी, क्योंकि अब आप समझ चुके हो। Which letter is in first column and in last row two, तो A B C D E में मेरा ई होगा नहीं, सी होगा नहीं, हम लोगों का आंसर ए हो सकता है, बी हो सकता है और डी हो सकता है। And which is the row with regular dual frequency, अब रेगुलर ड्यूअल फ्रीक्वेंसी ई के बारे में हम लोगों को बात करना नहीं है, तो ये खत्म हो गया।
इसमें मेरा है ही नहीं, फ्रीक्वेंसी रिपीट हो ही नहीं रहा है, इसमें हो ही नहीं रहा है। यहाँ पे मेरा ए है और यहाँ पे ए है, लेकिन रेगुलर बात कर रहा है तो ये भी आपका रेगुलर नहीं हुआ। तो मेरा रो फाइव जो है इसमें रेगुलर ड्यूअल फ्रीक्वेंसी है, और किसका है, रो फाइव में है, किसका है तो लेटर बी का है। तो ये आपको समझ में आ गया ऑफ दैट लेटर, ठीक है। चलो अब हम लोगों ने देखा कि रो फाइव में मेरा रेगुलर ड्यूअल फ्रीक्वेंसी है। अब बात कर रहा है and which letter has not come in the row. अब विच लेटर किस रो में, इस रो में, रो फाइव में कौन सा लेटर नहीं आया है, आपको अब ये पकड़ना है। तो आप बोलोगे कि रो फाइव में मेरा ए बी सी डी है, ई नहीं आया है, ई मेरा नहीं आया है रो फाइव में। और and which column has highest frequency of that letter, तो इस रो फाइव में जो लेटर नहीं है जो कि मेरा ई है, इस ई का हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी किस कॉलम में है। समझ में आ रहा कहना क्या चाह रहे हैं, ये जो ई आया ये ई मेरा किस कॉलम में हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी आता है। तो आप देखो ई के बारे में टारगेट करो, इसमें देखो एक बार ई आया, इसमें दो बार आया, इसमें एक बार आया, इसमें एक बार आया, तो हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी किस में आया, कॉलम टू में आया। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, कॉलम टू। तो राइट आंसर मेरा बी हो जाएगा। काफी ज्यादा मेहनत लगा ये क्वेश्चन को समझाने में, और अगर समझ गए हो काफी बढ़िया बात है, और नहीं समझे हो तो या तो लेक्चर को दोबारा से देखो, और नहीं तो एक बार मैं आपको और अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूँ। समझाना ही तो टारगेट है, समझ जाओगे तो स्पीड अपने आप ले आओगे। देखो क्वेश्चन को समझने का कोशिश करो, which letter is in first column and in last row two. तो इसमें मेरा ए है, बी है और डी है, और सी और ई नहीं हुआ आपको पता ही है। बात हो रहा है रेगुलर ड्यूअल फ्रीक्वेंसी का, तो कौन सा रो है, रो को सेलेक्ट करो। आपको रो में जब सेलेक्ट करोगे तो रेगुलर और ड्यूअल फ्रीक्वेंसी मेरा सिर्फ और सिर्फ यहाँ है। आप बोलोगे सर यहाँ भी तो है, तो है, लेकिन ये मेरा आंसर नहीं होगा, बिकॉज हम लोगों ने ऑलरेडी देखा है कि मेरा ई और सी आंसर हो ही नहीं सकता है, तो बी। अब हम लोग आ गए रो फाइव में। रो फाइव में हम लोगों को उस लेटर पे टारगेट करना है जो लेटर रो फाइव में नहीं है, तो रो फाइव में मेरा ई नहीं है, और इस ई को टारगेट करना है कि ये ई किस कॉलम में सबसे ज्यादा रिपीट हुआ है, तो ये ई आपका कॉलम टू में सबसे ज्यादा बार आया हुआ है। तो हम लोगों का आंसर क्या होगा, option number B is the right answer. उम्मीद करते हैं कि आपको ये समझ में आ गया होगा। चलो क्वेश्चन नंबर हम लोग फोर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, write down letters of column one three five in reverse order. अब अगर आप इसको लिखने जाओगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। यहाँ पे आपको सीखना है कि क्वेश्चन को अटेम्प्ट कैसे करेंगे। And leave column two and four as before. तो यहाँ तक का हमको कोई मतलब नहीं है, अपन लोग इससे आगे बात करेंगे और उसको डील करेंगे। What is the letter which has come as pair in row four. अब बताओ रो फोर के बारे में बात हो रहा है, रो फोर, तो ये है मेरा रो फोर। ओके, अब हम लोग कंडीशन लगाते हैं, what is the letter which has come as pair. तो जो मेरा पेयर बन के आ रहा है इस रो फोर में वही मेरा आंसर होगा। तो अब आप लोग बोलोगे ई, तो गलत हो जाएगा आंसर, because अभी तक अपन लोगों ने कंडीशन नहीं लगाया है। अब कंडीशन लगाओ, write down letters of column one three five in reverse order. तो इतना तो अब तक आप लोगों का माइंड बिल्डअप कर चुका होगा कि जब मुझे वन थ्री और फाइव, वन थ्री और फाइव कॉलम को टारगेट करना है, मेरा जो आंसर है वो रो फोर में है, तो हम लोगों को रिवर्स भी करना है। तो यहाँ पे ये आ जाएगा और यहाँ पे ये आ जाएगा और यहाँ पे ये आ जाएगा। इसका मतलब समझे मैंने कैसे किया, सिर्फ कॉलम वन को रिवर्स करो। तो जब कॉलम वन को रिवर्स करोगे तो आपका ये ए यहाँ चला जाएगा, ये डी यहाँ चला जाएगा, ये बी यहाँ चला जाएगा, ये तो आप समझ सकते हो। सिर्फ कॉलम थ्री को रिवर्स करो, सिर्फ कॉलम फाइव को रिवर्स करो। तो अपन लोग पूरा क्यों नहीं कर रहे हैं, क्योंकि हम लोगों का आंसर रो फोर में है, हम लोगों का आंसर रो फोर में है, तो सिर्फ रो फोर के एलिमेंट को चेंज कर देंगे तो आसानी से आंसर ले आएंगे, ज्यादा माइंड नहीं लगाना है। तो रो फोर में बी के जगह हो जाएगा डी, ई रहेगा जैसा है एज इट इज, यहाँ ए आ जाएगा, ये सी एज इट इज और यहाँ सी आ जाएगा। तो ये हो गया हम लोगों का क्या, नया वाला row, D E A C C. अब बताओ पेयर कहाँ है, तो पेयर है सी, तो सी मेरा आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि समझे होगे। और एक बार मैं फिर से इस क्वेश्चन को रिपीट करूंगा क्योंकि सभी का माइंड अलग अलग होता है। अगर आप समझ गए हो तो या तो स्किप करो या तो एक बार दोबारा से सुन लो, रिवीजन हो जाएगा। ठीक है, देखो अप्रोच बताता हूँ, ये सब क्वेश्चन को अप्रोच कैसे करना। जैसे कि मान लो मैं एग्जाम दे रहा हूँ, टाइमर चल रहा है, ओके, क्वेश्चन नंबर फोर मैं देख रहा हूँ, Write down letter of column one three five in reverse order and leave column two and four as before. What is the letter which has come as pair in row four. मैं सिर्फ रो फोर पे टारगेट कर रहा हूं और वन थ्री और फाइव को मुझे एक्सचेंज करना है और इस इसको एक्सचेंज करना है, इस प्लेस को, इस प्लेस को एक्सचेंज करना है। इस प्लेस पे ये सेकेंड लास्ट है तो स्टार्टिंग का सेकेंड नंबर मेरा आ जाएगा, यहाँ पे डी आ जाएगा, यहाँ पे ए आ जाएगा और यहाँ पे सी आ जाएगा। मैं देख रहा हूँ कि यहाँ सी और यहाँ सी आ गया, मेरा आंसर सी। हम लोग आगे निकल जाएंगे। ये शॉर्टकट है, आपको मतलब इतना सारा कंसंट्रेट हो करके माइंड पे ही करना है सारा चीज कि मेरा आंसर रो फोर में है और मुझे जब कॉलम को एक्सचेंज में करूंगा तो क्या होगा, ये भी मेरा रिप्लेस हो जाएगा इस डी से और ये ई हो जाएगा इस ए से और ये आपका डी हो जाएगा इस सी से। अब आप बोलोगे सर इसको क्यों नहीं किए, इसको क्यों नहीं किए, बिकॉज कंडीशन में सिर्फ वन थ्री और फाइव है इसीलिए। ठीक है, चलो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कहता है, आज के लेसन में आप लोग बहुत ज्यादा सीख रहे होंगे। चलो क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। काफी लोगों का ये कंफ्यूजन था कि क्रॉसिंग क्या होता है सर, समझ में नहीं आता। देखो, starting from crossing of row one and column one, तो रो वन क्या है बताओ, रो वन है आपका ये, और कॉलम वन क्या है, तो कॉलम वन आपका ये। क्रॉस कहाँ हो रहा है, देखो दोनों फिगर को कहाँ पे क्रॉस हो रहा है, तो यहाँ पे क्रॉस हो रहा है। तो ये है मेरा क्रॉसिंग का मतलब। उम्मीद करते हैं कि ये आपको समझ में आ गया होगा। जिसका भी ये डाउट होगा क्रॉसिंग क्या है सर समझ में नहीं आता है, आज आपको समझ में आ गया होगा। अब हम लोग इसके आगे बात करते हैं। Move diagonally up to crossing of row three and column four. अब देखो रो थ्री आपका ये है और कॉलम फोर आपका ये है यहाँ। अब आपको पता चलेगा कि ये क्वेश्चन गलत है। अब बोलोगे कैसे, तो देखो move diagonally up to crossing of row three and column four, तो आप डायगोनली जब मूव करोगे ना तो आप ऐसे जाओगे, ऐसे आप इस पे जा ही नहीं पाओगे, तो इसीलिए मेरा ये क्वेश्चन गलत है। तो यहाँ पे गलत इसलिए है कि थोड़ा सा प्रिंटिंग एरर है, तो उसको सुधार देते हैं, क्वेश्चन आपका सही हो जाएगा। बोलोगे प्रिंटिंग एरर कैसे, तो देखो प्रिंटिंग एरर कैसे, आप ध्यान से देखो तो रो थ्री और रो फोर जो है सो रो फोर लिखा हुआ है यहाँ पे, देखो यही है मेरा एरर, और इसी वजह से शायद यहाँ पे कुछ मिस्टेक हुआ होगा। तो कुछ नहीं है, row three and column three होगा, ठीक है।
रो थ्री और कॉलम थ्री होगा मेरा क्वेश्चन। अब हम लोगों का क्वेश्चन सही हो गया। अब कैसे सही हो गया? अब आप ये मत बोलना सर यहाँ वन है वन है और यहाँ भी थ्री है थ्री है, तो यहाँ भी वन और वन होना चाहिए या फाइव और फाइव होना चाहिए, ऐसा नहीं है। सिर्फ यहाँ पे क्वेश्चन गलत था और क्यों गलत था वो आप, मैंने आपको बता दिया। अब हम लोग क्वेश्चन अच्छे से पढ़ते हैं। Move diagonally up to crossing of row three and column three. Column three आपका ये और रो थ्री आपका ये, तो अपन लोग डायगोनली यहाँ पे आ गए, आ गए अपन लोग यहाँ पे। चलो इसके आगे हम लोग बात करते हैं। Move diagonally to crossing of one and column five. अब यहाँ पे जब आ गए तब हम लोगों को बोल रहा है कि डायगोनली मूव करना है रो वन और कॉलम फाइव। रो वन आपका ये है और कॉलम फाइव आपका ये है, मतलब यहाँ पे हम लोगों को डायगोनली जाना है। बताओ यहाँ से जा सकते हो कि नहीं? डायगोनली जा सकते हो और आगे पर हो। And returns to the starting point forming a triangular path. यहाँ से वापस जाना है स्टार्टिंग पॉइंट में ताकि ये ट्रायंगल मेरा बन जाए। अब बताओ इसीलिए यहाँ पे मैंने कॉलम थ्री किया, मैं चाहता तो यहाँ पे रो थ्री को रो फोर कर देता तो यहाँ पे आता, फिर मेरा इस तरह का ट्रायंगुलर शेप नहीं बन पाता, बिकॉज यहाँ से हम लोग डायगोनली नहीं जा पाते। तो क्वेश्चन गलत था, इसीलिए आप लोगों को भी प्रॉब्लम हो रहा होगा। ठीक है, सारा चीज आपको समझ में आ गया। तो अब क्या करना है, अब इस क्वेश्चन को बनाना है। और कैसे बनाना है तो देखो आपको यहाँ पे कॉलम थ्री करना है, यहाँ पे आपको कॉलम थ्री करना है और यहाँ पे आपको रो थ्री करना है। अब आप इस क्वेश्चन को काफी आसानी से बना दोगे। कैसे बनाओगे? Starting from crossing of row one and column one, कहाँ है? यहाँ है। Move diagonally up to crossing of row three and column three, यहाँ चले जाएंगे। कैसे? तो रो थ्री कॉलम थ्री, ये है मेरा क्रॉसिंग। ठीक है, अब क्या करना है, फिर डायगोनली जाना है। कहाँ जाना है? तो रो वन और कॉलम फाइव, रो वन यहाँ, कॉलम फाइव यहाँ, यहाँ पे जाना है। चले जाओ, चले गए। अब रिटर्निंग जाना है स्टार्टिंग पॉइंट तक, चले गए। ये मेरा ट्रायंगुलर पाथ बना। अब क्या बोल रहा है, which letter is in the middle of the triangle. अब बताओ आप ट्रायंगल के मिडिल में क्या है? ट्रायंगल के मिडिल में ए है। तो मेरा आंसर क्या होगा? मेरा आंसर होगा ए। तो राइट आंसर आपका ए। ठीक है, अगर ऑप्शन में नहीं है तो वो आंसर गलत है, उसके लिए आप लोगों को परेशान होने का कोई जरूरत नहीं है। आंसर आपको समझ में आ गया। चलो इसके आगे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्रॉसिंग समझ में आ गया। Question number six, starting from the crossing of row and column two. अब देखो कोई चीज समझने का कोशिश करो, रो एंड कॉलम टू, इसका मतलब हुआ row two column two. Okay, चलो रो टू कॉलम टू, यानी कि यहाँ। अब क्या बोल रहा है, travel clockwise and come back to the starting point, which letter has the highest frequency in the path. काफी फेमस क्वेश्चंस और काफी लोगों का कमेंट कि क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज क्या होता है। फिर से मैं थोड़ा सा टाइम लूंगा, अच्छे से समझने का कोशिश करना। ध्यान से देखो, एक चीज आपको नजर आ रहा होगा, इस पूरे टेबल को देखो, मैं आपको एक फिगर बना के दिखा रहा हूं, तब शायद आपको समझ में आ जाए। मैं आपको एक फिगर बना के दिखा रहा हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको एक चीज समझ में आ रहा होगा, कुछ तो समझ में आपको आ रहा होगा कि मैंने क्या किया, एक साइकिल बनाया है। आपका एक रास्ता ये है, ध्यान से देखो, मतलब इसमें आप ऐसे जा रहे हो, ऐसे जा सकते हो, ऐसे जा सकते हो, ठीक है, ऐसे करके, और इसमें भी आप जा सकते हो ऐसे करके, या अपोजिट डायरेक्शन में भी कर सकते हो। ये क्लॉकवाइज है और ये एंटी क्लॉकवाइज है। इधर अगर जा रहे हो आप तो ये क्लॉकवाइज है, और अगर इधर जा रहे हो तो ये एंटी क्लॉकवाइज है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि मेरा कहने का मतलब क्या है। क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज आपको यहाँ से समझ में आ गया। तो अगर ये आप समझ गए ये लाइन, तो आपको ये क्वेश्चन बन जाएगा आसानी से। कुछ लोग क्या करते हैं, आंसर को मिलाने का कोशिश करते हैं। देखो बुक है, एरर होता है, आप कॉन्सेप्ट सीखो और थोड़ा सा खुद पे भरोसा रखो। लाइव टेस्ट लेता हूँ मेमोरी टेस्ट का, हो सकता है वहां पे एक दो क्वेश्चन का आंसर गलत दिया होगा। अगर आपको देख करके लग रहा है कि ये आंसर सही है, मतलब सही है, ठीक है। सबसे बढ़िया होता है आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस। अगर आपको पता है कि नहीं ये सही है तो सही होगा। यहाँ पे देखो, चलो अब मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करता हूँ। Starting from the crossing of row and column two, तो रो एंड कॉलम टू ये है मेरा ये। अब हम लोगों को क्या करना है, ट्रेवल क्लॉकवाइज। तो क्लॉकवाइज ऐसे होता है ना, ऐसे होता है, ऐसे ही होता है ना क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज यही हुआ। तो यहाँ पे हम लोग हैं, तो यहाँ पे हम लोगों का ये पाथ बनेगा, ये समझ में आ रहा है कहना क्या चाह रहे हैं, मतलब ऐसे जा रहे हैं ऐसे जा रहे हैं, ऐसे जा रहे हैं, ऐसे जा रहे हैं, तो ये हम लोग क्लॉकवाइज जा रहे हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ क्लॉकवाइज के जगह एंटी क्लॉकवाइज रहता तो भी मेरा आंसर सेम होता, बिकॉज ये एक साइकिल है और साइकिल में आप क्लॉकवाइज जाओ या एंटी क्लॉकवाइज जाओ कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, क्वेश्चन कहाँ पे चेंज हो जाएगा, क्वेश्चन अगर रहता कि क्लॉकवाइज जा रहे हैं या ऐसे रहता कि यहाँ पे आके ऊपर चले गए तो मेरा आंसर ये होता, इधर इधर जाके ऊपर चले गए तब आंसर ये हो जाता, ये अलग चीज है। तो यहाँ पे आपको क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज का कोई ज्यादा कॉन्सेप्ट नहीं है, जितना मैंने बताया बस इतना ही आपको जानना है। और पूरे बुक में मात्र तीन क्वेश्चन दिया हुआ है, तो इस तीनों क्वेश्चन को अच्छे से देख लो, कॉन्सेप्ट समझ जाओ, बाकी आपके किस्मत पे है, आ गया बना देना, नहीं आया छोड़ देना। देखो तो ये आपको समझ में आ गया। अब आप ही मुझे बताओ, जब आप इस बी से जा रहे हो क्लॉकवाइज और वापस आ रहे हो स्टार्टिंग पोजीशन पे, तो कौन सा लेटर आपको रिपीट हो रहा है? तो आप बोलोगे ई, एक बार, दो बार और तीन बार। तो मेरा which letter has the highest frequency in the path, तो मेरा आंसर हो जाएगा ई। अब कुछ लोग बोलेगा कि सर आंसर भी दिया हुआ है, तो मैंने अभी बताया कि आंसर गलत भी होता है, जबरदस्ती आंसर को देख करके अपना कॉन्सेप्ट को खराब मत करो, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स समझ में आ गया। क्वेश्चन नंबर हम लोग सेवन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, what is the letter which is in column three but not in column two. मतलब कॉलम थ्री में कौन सा लेटर है जो कॉलम थ्री में है और कॉलम टू में नहीं है। तो अगर इस टाइप का क्वेश्चन आता है ना तो डायरेक्ट देखो कॉलम टू में कौन नहीं है, तो कॉलम टू में सी नहीं है और कॉलम थ्री में सी है, तो सी का बात हो रहा है, ठीक है। अब आप देखो अच्छे से, मतलब पहला लाइन क्वेश्चन का क्या है, फर्स्ट लाइन कि what is the letter which is in column three but not in column two, तो सी, सी मेरा कॉलम थ्री में है, कॉलम टू में नहीं है। If the letter exist then the answer would be the letter which has the highest frequency in row five. यहां तक पढ़ो। अगर ऐसा है, अगर आपने देखा कि आपको कोई ऐसा लेटर आप फाइंड आउट कर पा रहे हो जो कॉलम थ्री में है और कॉलम टू में नहीं है, अगर ऐसा है तो आपका आंसर जो है वो रो फाइव का वो लेटर होगा जिसका फ्रीक्वेंसी ज्यादा है। मतलब समझो क्या कहना चाह रहे हैं, क्वेश्चन आपका ये कह रहा है कि अगर कोई ऐसा लेटर आपको मिल जाता है जो कॉलम थ्री में है और कॉलम टू में नहीं है, तब आपका आंसर जो है वो लेटर होगा जिसका फ्रीक्वेंसी ज्यादा है रो फाइव में। तो रो फाइव में ज्यादा फ्रीक्वेंसी आपका बी का है, तो मेरा राइट आंसर क्या होगा, बी होगा।
समझने का कोशिश करो। मैंने क्या देखा, मैंने देखा कि हाँ लेटर तो एग्जिस्ट कर रहा है, और जब लेटर एग्जिस्ट कर रहा है तो आपका रो फाइव का हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी चेक करो किसका है, तो बी का है, तो मेरा राइट आंसर बी। अब यहाँ पे इसके बाद क्वेश्चन गलत है, इसके बाद क्वेश्चन गलत है, बोलोगे कैसे, तो देखो मतलब क्लियर मीनिंग नहीं निकल रहा है इसमें, और कुछ उसको राइट करना चाहिए था। अदरवाइज द लेटर इटसेल्फ, इसका क्या मतलब होता है, अगर मुझे मिला, अगर मुझे कोई लेटर मिला तो मेरा आंसर जो है रो फाइव का हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी वाला लेटर होगा। अगर मुझे नहीं मिला तो मेरा आंसर वही लेटर होगा जो नहीं मिला। अब बताओ जो नहीं मिलेगा उसके बारे में मुझे कैसे पता चलेगा कि कौन नहीं मिला। अगर ये लाइन समझ रहे हो तो आपको सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। अगर मुझे मिला तो मेरा रो फाइव का हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी वाला लेटर आंसर होगा, और अगर मुझे नहीं मिला तो जो नहीं मिला वो मेरा आंसर होगा। तो जो नहीं मिला वो मैं कैसे बताऊंगा कि मुझे कौन नहीं मिला। मुझे सी मिला तो मुझे मिला तो मैंने आंसर कर दिया रो फाइव का हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी। मुझे कोई नहीं मिला, मान लो सारा इसमें भी है और सारा इसमें भी है, तब मैं आंसर क्या करूंगा बताओ। तो यहाँ से क्लियर नहीं है सेंटेंस, तो इस क्वेश्चन को आप इनकम्प्लीट कह सकते हो। और अगर यहाँ तक ही क्वेश्चन रहता मेरा तब मेरा राइट आंसर हो जाता आपका ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर हम लोग एट देखते हैं। एट क्या है, क्वेश्चन नंबर एट है आपका कि choose the letter which is the last letter of the diagonal of column five. अब अगर आपने मेरा लेक्चर अच्छे से देखा है तो आपको पता होगा कॉलम फाइव का डायगोनल कौन है। कॉलम फाइव ये है, फर्स्ट एलिमेंट ये है, इसका डायगोनल ये है। अगर आपको ये नहीं पता है जाके लेक्चर आप लोग वन टू अच्छे से देखो। इससे पहले मैंने टेबल क्लास का ROW COLUMN का दो तीन लेक्चर दिया हुआ है। Choose the row which has not that letter and what is the letter with highest frequency in that row. Question का मीनिंग समझो क्या है। Choose the letter which is the last letter of the diagonal of column five. Diagonal of column five ये है, इसका लास्ट लेटर ये है, डी नहीं है। कॉलम फाइव का डायगोनल मतलब ये स्टार्ट हुआ one two three four five, ठीक है। रो वन का डायगोनल यहाँ से स्टार्ट होगा, रो फाइव का डायगोनल यहाँ से स्टार्ट होगा, कॉलम फाइव का डायगोनल यहाँ से स्टार्ट होगा। ये सारा आपको पता होना चाहिए। चलो तो हम लोग लास्ट लेटर डायगोनल का सेलेक्ट कर लिए। इसके बाद क्या है, choose the row which has not that letter. अब ये ए जो है वो किस रो में नहीं है, आपको वो सेलेक्ट करना है। तो आप सेलेक्ट करो रो फोर को। रो फोर में देखो ध्यान से, आपको ए नहीं मिलेगा।
ठीक है, तो रो फोर हम लोगों ने सेलेक्ट किया। What is the letter with highest frequency in that row. अब आपको रो फोर में देखना है हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी वाला लेटर कौन सा है, तो ई है। तो मेरा राइट आंसर क्या होगा, ई। अगर समझ में आ गया काफी अच्छा बात, और नहीं समझ में आया तो आप लोग एक बार फिर से देखो। सपोज करो कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया, आप कैसे बनाओगे? Choose the letter which is the last letter of the diagonal of column five. Direct चले जाएंगे कॉलम फाइव के डायगोनल के लास्ट लेटर पे ए पे आ जाएंगे। ए को देखेंगे ये किस रो में नहीं है, रो फोर में ए नहीं है, रो फोर का हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी किसका, ई का है। हम लोग आंसर करके निकल जाएंगे। फिफ्टीन सेकेंड भी ज्यादा है इस क्वेश्चन को बनाने के लिए, तो ये आपका कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा तो होगा। चलो क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। Starting from row one, row one starting, यहां से स्टार्ट करें। Move straight to last letter, चलो straight last letter, move bottom. Bottom में क्या समझोगे, नीचे या जस्ट बिलो? तो जस्ट बिलो नहीं, जस्ट बिलो रहेगा तो लिखा हुआ होगा, बॉटम मतलब नीचे आ जाएंगे बी पे। Move back to the starting point forming a triangular path. यहां तक पढ़ो, हमको क्या करना है, वापस ए पे जाना है, ट्रायंगल बनाते हुए जाना है। आप बी पे हो, आपको ए पे जाना है, ट्रायंगल का फॉर्मेशन करते हुए जाना है। आप कैसे करोगे, आपके पास एक साइड ये है, आपके साथ एक साइड ये है, तो हम लोग डायगोनली जाएंगे इस तरह से स्टार्टिंग पॉइंट पे, और हम लोगों का ट्रायंगल का फॉर्मेशन हो जाएगा। Which letter has the highest frequency in the path, ये हम लोगों का पाथ है, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी देखो किसका है। आप ए का चेक करो वन टू टू टाइम्स, ई का चेक करो वन हो गया, बी का चेक करो one two three four times, तो आई थिंक, और सी का थ्री टाइम्स, तो I think four four times B आया है, तो मेरा राइट आंसर बी हो जाएगा, because highest frequency B का है। काफी आसान था और उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा। चलो हम लोग क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। Which letter has least frequency in the table and it is the last letter in the alphabetical order. फिर से वही बात, लास्ट लेटर है तो आप लोग बोलोगे कि ई आंसर होगा, A B C D E last letter है तो ई आंसर होगा, तो फिर आपका गलत हो जाएगा। ये कॉन्सेप्ट नहीं लगाना है। जो आंसर आएगा, मान लो सी का भी चार है, डी का भी चार है और आपका ई का मान लो थ्री है, तो हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी और अल्फाबेटिकली लास्ट, तो क्या सेलेक्ट करोगे, ये तो होगा नहीं, because highest frequency C और डी का है और अल्फाबेटिकली लास्ट मतलब डी आंसर हो जाएगा। तो ऐसे समझना है। Which letter has least frequency in the table and it is the last letter in alphabetical order. यहाँ पे एक चीज और समझो, टोटल कितना है, टोटल है ट्वेंटी फाइव, कैटेगरी कितना है टोटल पांच, A B C D E, तो ये पांच हो सकता है, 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 ऑन एन एवरेज मैं ऐसे ही बता रहा हूँ।
अब हम लोगों को क्या करना है, लास्ट लेटर बताना है। तो हम लोग क्या करेंगे, ए से स्टार्ट करेंगे या ई से स्टार्ट करेंगे। मैंने बताया था फर्स्ट लेटर का बात होगा तो आप ए से स्टार्ट करना, लास्ट लेटर का बात होगा तो आप ई से स्टार्ट करोगे। ई से स्टार्ट करते हैं, ई को काउंट करो, चलो रो वाइज चलो या कॉलम वाइज चलो, जैसे चलो आपकी मर्जी है। रो वाइज चलते हैं, रो वाइज, रो वन में ई एक बार, रो टू एक बार, दो, थ्री में एक, फोर में दो, फाइव में है ही नहीं, मतलब पांच बार तो ये हो गया। और आपको क्या बताना है, लिस्ट फ्रीक्वेंसी बताना है। तो ई तो मेरा आंसर होगा नहीं, सिंपल। अब हम लोग क्या करते हैं, डी का चेक कर लेते हैं। तो डी का चेक कर लेते हैं, one two three four, four है तो ई का देख रहे हैं फाइव, डी का देख रहे हैं फोर। अब क्या करते हैं, सी का चेक कर लेते हैं एक बार, एक बार सी का चेक कर लेते हैं। तो सी का वन और टू थ्री फोर, तो सी का भी फोर हो गया। अब क्या करेंगे, अब हम लोग बी का चेक कर लेते हैं। तो देखो बी का अगर आप चेक करोगे तो one two three four five, तो बी होगा ही नहीं, A one two three four five A होगा ही नहीं, और ए और बी जाना ही नहीं था, हम लोगों को लास्ट करना है। तो हम लोग यहीं से आंसर कर सकते हैं। लास्ट है और लिस्ट फ्रीक्वेंसी है, तो लिस्ट फ्रीक्वेंसी मतलब फाइव वाला को छोड़ो, फोर फोर। अगर आप यहाँ से देखो तो आप क्या देख रहे हो, आप देख रहे हो कि लिस्ट फ्रीक्वेंसी मेरा सी का है और डी का है, सी का भी फोर है और डी का भी फोर है, लिस्ट फ्रीक्वेंसी इन दोनों का है। तो आंसर क्या होगा सी और डी में से, तो लास्ट लेटर, तो सी और डी में लास्ट कौन है, तो डी है, तो मेरा आंसर डी हो जाएगा। तो इस तरह से आपको बनाना है। और एक सेट में आपको और ला करके दूंगा, वो सेट में ट्वेंटी क्वेश्चंस रहेगा, और वो ये सारा सेट जो मैंने आपको बताया, ये सारा बनाने के बाद उस सेट को आप लगाना और देखना कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल किस तरह से आसमान पे चले जाता है। आपको मतलब समझ में नहीं आएगा, इतना इजी इजी क्वेश्चन है ना, आप देखोगे और बनाओगे और उसी टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा। ठीक है, ये सब हाई लेवल क्वेश्चन है, माइंड को एकदम से शार्प करो। और कुछ लोगों का कमेंट था तो दो मिनट आप लोग और अच्छे से सुनो, स्किप मत करना। और जिन लोगों ने ALP पेपर टू में BasicScienceAndEngineering का तैयारी हमारे चैनल पे अच्छे से किया और आप लोगों को लगता है कि फ़ायदा हुआ उनके लिए, और कुछ कमेंट आया उनके वजह से, ठीक है। और काफ़ी लोगों ने ऐसा ऐसा कमेंट किया है, जैसे कि देखो मेरा तो टारगेट है कि ट्वेंटी फाइव हंड्रेड बचाने का, लेकिन ये लगा दिया साइको के नाम पे। और उसके बाद कमेंट क्या कर रहा है, वाह sir it's the best psycho, sir मैंने ट्वेंटी फाइव हंड्रेड पैसे देकर भी ऐसा नहीं पढ़ा। सिंपल सी बात है, क्वालिटी में कोई कंप्रोमाइज नहीं, और आप लोग देखते ही होंगे। इनका एक सजेशन था कि सर आप थोड़ा सा और ROW COLUMN TEST कवर करो और आप वॉलेंटरी फी को ऐड करो। तो देखो ROW COLUMN TEST मैं पूरा का पूरा कवर करूंगा वीके सिंह का, वॉच TABLE TEST पूरा का पूरा करूंगा, hidden cube test, brick test, ये चार सेक्शन जिसमें आप लोगों को दिक्कत हो रहा है। ये सब मैं करूंगा, अच्छे से करूंगा और ALP एग्जाम के फाइनल तक करूंगा जब तक आपका फाइनल एग्जाम नहीं होता है। और लाइव टेस्ट आपका पर डे दो आ रहा है अप्रोक्स, आप लोग उसको दो, स्कोर को कमेंट करो। और ये सारा था और काफ़ी स्टूडेंट का डिमांड था तो मैं एक चीज़ डाल रहा हूँ, ये आप लोगों के लिए है, इसको काफ़ी सोच समझ के डाला जा रहा है। और यहाँ से सिर्फ एक चीज़ है जो मैं बोलूँगा कि जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हो आप लोग परेशान मत होना, अपना चैनल है, किसी और का नहीं है जो मुझे किसी से कुछ परमिशन लेना पड़ेगा। ये खुद का चैनल है, मैं बोल रहा हूँ कि कोई भी वीडियो पब्लिक ही रहेगा, प्राइवेट कभी नहीं होगा। लेक्चर्स आता रहेगा और जिस तरह से आता है वैसा ही आएगा और इससे अच्छा ही आएगा, ठीक है। तो जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हो आप लोग बेहिचक पढ़ाई करो, चुपचाप पढ़ो, अच्छे से पढ़ो। और जो लोग अफोर्ड कर सकते हो वो आप लोगों के लिए है, try to appreciate our effort so that we can provide you better quality, मतलब इससे भी अच्छा और अच्छे से। और कोशिश यही रहेगा कि जितना हो सके उतना अच्छा से किया जा सके। तो ये आपके लिए था और कमेंट करके बताना कि समझ में आया या नहीं आया। और वॉच टेबल के लिए आप लोग वेट करो, नेक्स्ट लेक्चर आपका वॉच टेबल का आएगा, फिर Brick Test का आएगा और फिर हिडन क्यूब का आएगा और टेस्ट आपका चलता ही रहेगा। और मेंस एग्जाम का तैयारी करो। Bye, thank you.